क्वेश्चन है, किस वृक्ष से तारपीन का तेल प्राप्त किया जाता है? तो जो चीड़ का जो वृक्ष होता है उससे प्राप्त किया जाता है तारपीन के तेल का। नेक्स्ट है, केंद्र और राज्य के बीच धन के बंटवारे के संबंध में कौन राय देता है? तो वित्त आयोग राय देता है केंद्र और राज्य के मध्य धन के बंटवारे के संबंध में। नेक्स्ट है, किस सूफी संत को बख्तियार काकी कहा गया? तो ख्वाजा कुतुबुद्दीन को कहा गया था बख्तियार काकी। नेक्स्ट है, प्रारंभिक चोलों का राजकीय चिन्ह क्या था? तो बाघ था प्रारंभिक चोलों का राजकीय चिन्ह। नेक्स्ट है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय खुला विश्वविद्यालय जिसे हम इग्नू कहते हैं का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका मुख्यालय दिल्ली के अंदर स्थित है। नेक्स्ट है, विश्व में ज्वार का सर्वाधिक उत्पादक देश कौन सा है? तो भारत है, जो कि ज्वार का सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है। नेक्स्ट है, किसने पाटलिपुत्रम को पाली बोथरा कहा था? तो मेगस्थनीज ने कहा था। नेक्स्ट है, आशा योजना किससे संबंधित है? तो सामाजिक स्वास्थ्य से संबंधित है आशा योजना। नेक्स्ट है, अकबर जहांगीर को किस नाम से पुकारता था? तो शेखो बाबा के नाम से पुकारता था अकबर जहांगीर को। नेक्स्ट है, इग्नू बोले तो इंदिरा गांधी राष्ट्रीय खुला विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो केंद्र सरकार के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। क्वेश्चन है, वायुमंडल की ऊपरी भाग में प्रति वर्ग मीटर पर प्रति सेकंड कितना सौर ऊर्जा आपतित होती है? तो 1370 जूल ऊर्जा प्रति सेकंड आपतित होती है। नेक्स्ट है, संयुक्त संसदीय समिति में कितने सदस्य होते हैं? तो 45 सदस्य होते हैं संयुक्त संसदीय समिति में। नेक्स्ट है, निर्जल कॉपर का प्रयोग किसके परीक्षण में किया जाता है? तो जल के परीक्षण में किया जाता है। नेक्स्ट है, जहांगीर के बचपन का नाम था? तो सलीम था जहांगीर के बचपन का नाम है। नेक्स्ट है, प्रथम प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो नई दिल्ली में हुआ था प्रथम प्रवासी भारतीय सम्मेलन दिवस।
नेक्स्ट है, पर्वत निर्माण संबंधी महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो वेगनार ने इसका प्रतिपादन किया था पर्वत निर्माण संबंधी सिद्धांत का। नेक्स्ट है, अर्जुन वृक्ष की छाल किस रोग के उपचार में प्रयुक्त होती है? तो हृदय रोग के उपचार में प्रयुक्त होती है अर्जुन वृक्ष की छाल। नेक्स्ट है, सरकार आपके द्वार योजना किस राज्य से संबंधित है? तो ये बिहार राज्य से संबंधित है। नेक्स्ट है, मनसबदारी व्यवस्था में दु अस्पा एवं सिंह अस्पा प्रथा की शुरुआत किसने की थी? तो जहांगीर ने इस प्रथा की शुरुआत की थी। नेक्स्ट है, मारिया मोंटेसरी का नाम किस विषय से संबंधित है? तो बाल शिक्षा से संबंधित है मारिया मोंटेसरी का नाम। क्वेश्चन है, मनुष्य में सामान्य निर्णन उसे फास्टिंग कहते हैं। रुधिर शर्करा स्तर प्रति 100 ml रुधिर कितना होता है? तो ये 70 से लेकर 100 mg तक होता है शर्करा का स्तर। नेक्स्ट है, सामाजिक सुरक्षा एवं सामाजिक बीमा किस विषय में है? तो ये समवर्ती सूची में आता है, सामाजिक सुरक्षा और सामाजिक बीमा। नेक्स्ट है, किसने मनसबदारी व्यवस्था में एक नई प्रथा मशरूत की शुरुआत की थी? तो औरंगजेब ने इसकी शुरुआत की थी। नेक्स्ट है, शेर खान ने शेर शाह की उपाधि किस युद्ध के जीतने के बाद धारण की थी? तो चौसा का युद्ध जीतने के बाद धारण की थी। नेक्स्ट है, व्यास सम्मान कौन सा संगठन देता है? तो के के बिरला संगठन देता है व्यास सम्मान। नेक्स्ट है, भारत में जल विद्युत शक्ति गृह सर्वप्रथम कहाँ स्थापित किया गया था? तो दार्जिलिंग में स्थापित किया गया था जल विद्युत शक्ति गृह सर्वप्रथम। नेक्स्ट है, मौर्य काल में वन विभाग का प्रमुख अधिकारी क्या कहलाता था? तो इसे आठविक कहते थे वन विभाग के प्रमुख अधिकारी को। नेक्स्ट है, किसी संयुक्त कंपनी द्वारा अपने अंशधारियों को कंपनी के लाभ का वितरण क्या कहलाता है? तो इसे हम लाभांश कहते हैं।
नेक्स्ट है, सूर साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो शेर शाह था सूर साम्राज्य का संस्थापक। नेक्स्ट है, व्यास सम्मान के तहत कितनी राशि प्रदान की जाती है? तो 2.5 लाख रुपए की राशि प्रदान की जाती है व्यास सम्मान के तहत। क्वेश्चन है, तेज आंधी आने पर टिन की छत का उड़ जाना किस सिद्धांत पर आधारित है? तो ये बर्नौली प्रमेय के सिद्धांत पर आधारित है। नेक्स्ट है, भारतीय रेल किस सूची का अवयव है? तो ये संघ सूची का अवयव है। नेक्स्ट है, थूलियम का संकेत क्या है? तो टी एम है थूलियम का संकेत। नेक्स्ट है, असहयोग आंदोलन शुरू होने के समय कौन भारत का वायसराय था? तो लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे भारत के वायसराय जब असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था। नेक्स्ट है, शंकर पुरस्कार के तहत कितनी राशि प्रदान की जाती है? तो 1.5 लाख रुपए की राशि प्रदान की जाती है शंकर पुरस्कार के तहत। नेक्स्ट है, भारत में कल्पक्कम परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थापित है? तो ये तमिलनाडु राज्य में स्थापित है। नेक्स्ट है, वन स्थिति रिपोर्ट 2011 के अनुसार भारत में सर्वाधिक वन क्षति वाला राज्य कौन सा है? तो आंध्र प्रदेश राज्य है जिसमें सर्वाधिक वनों की क्षति हुई है। नेक्स्ट है, एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है? तो बम्बई स्टॉक एक्सचेंज है सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज एशिया का। नेक्स्ट है, किस वायसराय के कार्यकाल में home rule home rule league की स्थापना हुई थी? तो लॉर्ड चेम्सफोर्ड की वायसराय के कार्यकाल में हुई थी होम रूल लीग की स्थापना। नेक्स्ट है, मूर्ति देवी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है मूर्ति देवी पुरस्कार।